हेलो स्टूडेंट्स, बच्चों इस वीडियो में हम करेंगे WORKSHEET number 35 and the date is fourteen August 2020 and this WORKSHEET is for CLASS 6 to 8। तो बच्चों शुरू करते हैं। इस WORKSHEET में आपको मैथ से रिलेटेड कॉन्सेप्ट दिया हुआ है और उसी से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस हैं, तो हम करते हैं start. Both my sister and me love to eat fruits. We eat pineapple, mosmi, jamun, lychee, etcetera on regular basis as they are rich in vitamin C, which increases our immunity and saves us from disease. तो मैं और मेरी बहन, हमें फ्रूट्स खाना बहुत पसंद है और हम पाइनएप्पल, मौसमी, जामुन, लीची एट्सेट्रा ये सारे जो फ्रूट्स हैं इनको हम रेगुलर बेसिस पे खाते रहते हैं। और, अ, ये जो सारे फ्रूट्स हैं ये सब विटामिन सी में रिच होते हैं, इनके अंदर विटामिन सी बहुत ज़्यादा होता है और विटामिन सी खाने से हमारी जो इम्यूनिटी है वो इंक्रीज़ होती है, हमारी जो रोगों से लड़ने की क्षमता होती है वो बढ़ती है और हम बीमारियों से बचे रहते हैं। Our father ask several questions, हमारे पिताजी हमसे बहुत सारे क्वेश्चंस पूछते हैं। From us, from the rate list which we solve, which we love to solve. जो रेट लिस्ट होती है, जब हमारे पिताजी ये सारे फ्रूट्स लेकर आते हैं तो जो उसकी रेट लिस्ट होती है ना, उसमें से ही हमसे बहुत सारे प्रश्न पूछ लेते हैं। So come let solve the below mention questions. तो चलिए सॉल्व करते हैं आज वही सारे क्वेश्चंस। तो पहले रेट लिस्ट देख लेते हैं। रेट लिस्ट में आपको फ्रूट्स के नेम्स दे रखे हैं और प्राइस दे रखे हैं उनके। तो जैसे पपाया यानी कि पपीता जो है वो थर्टी फाइव रुपीज़ पर के जी मिलता है, यानी कि पर के जी का मतलब क्या हुआ कि थर्टी फाइव रुपीज़ आपको पे करने होंगे फॉर वन के जी पपाया। एक किलोग्राम पपाया खरीदने के लिए आपको थर्टी फाइव रुपीज़ देने होंगे। लीची जो है वो सेवेंटी रुपीज़ पर के जी है और मौसम्बी जो है वो फोर्टी रुपीज़ पर के जी है। पोमेग्रेनेट यानी कि अनार, पोमेग्रेनेट जो होता है उसी को हम अनार बोलते हैं, अनार जो है वो नाइन्टी रुपीज़ पर के जी है। Apple is one twenty rupees पर के जी and mango is forty rupees पर के जी। इसी तरीके से गुआवा जो होता है यानी कि अमरूद हम इसको बोलते हैं, गुआवा ट्वेंटी फाइव रुपीज़ पर के जी और पाइनएप्पल अनानास जो होता है वो एटी रुपीज़ पर के जी रेट है। ये है रेट लिस्ट, ठीक है। अब क्वेश्चंस पूछे हैं कि let us solve this questions. What is the value of three K G mangoes and one K G apple. आपको बताना है कि थ्री के जी मैंगोज़ लेने हैं और वन के जी एप्पल, ये दोनों जो हैं कितने रुपए में आएँगे, इनकी वैल्यू क्या रहेगी, इनका प्राइस जो है हमें सॉल्व करके बताना है। तो इसको हम सॉल्व करते हैं। सबसे पहले हमें फाइंड आउट करना पड़ेगा वन, थ्री किलोग्राम मैंगोज़ का रेट, ठीक है। तो उसके लिए हमें मालूम है कि वन किलोग्राम मैंगो जो है वो फोर्टी रुपीज़ के आते हैं और उसके बाद थ्री किलोग्राम मैंगोज़ का रेट क्या रहेगा कि हम फोर्टी को थ्री से ही मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है, क्योंकि हमें एक किलोग्राम का पता है तो हम कितने भी किलोग्राम का पता कर सकते हैं। मल्टीप्लाई कर देंगे इसको, फोर्टी मल्टीप्लाई थ्री करके कितना आया वन ट्वेंटी, यानी कि वन किलोग्राम मैंगो का फोर्टी रुपीज़ अगर रेट है तो थ्री किलोग्राम मैंगोज़ का हो जाएगा वन ट्वेंटी। इसी तरीके से वन किलोग्राम एप्पल का पूछा हुआ है that is one twenty, तो वन ट्वेंटी रुपीज़ हो गया। अब थ्री किलोग्राम मैंगोज़ और वन किलो जो वन किलोग्राम एप्पल का जो रेट टोटल में मांगा हुआ है उसको हम ऐड कर लेंगे one twenty plus one twenty which which will be equal to the rupees two forty. तो टू फोर्टी रुपीज़ में ये दोनों चीज़ें आएंगी, ठीक है। Now coming to the next question. So बच्चों क्वेश्चन नंबर टू में दिया हुआ है वन किलोग्राम लीची का rate that is seventy rupees और एक किलोग्राम में ही कितने एक किलोग्राम में हज़ार ग्राम होते हैं। तो अगर मैं वन के जी की जगह थाउजेंड ग्राम पुट कर दूं तो इसमें कोई मिस्टेक नहीं है ना, क्योंकि एक किलोग्राम ही कितने के बराबर होता है, थाउजेंड ग्राम्स के बराबर होता है। तो एक किलोग्राम का रेट है सेवेंटी रुपीज़, तो थाउजेंड ग्राम्स का भी कितना हो जाएगा सेवेंटी रुपीज़। अब यहाँ पे हमें सिक्स हंड्रेड ग्राम्स का निकालना है। अभी लास्ट क्वेश्चन में हमने डिस्कस किया कि अगर हम वन के जी या वन ग्राम का रेट निकाल लेते हैं तो हम कितने भी ग्राम्स का इसमें सॉल्व कर सकते हैं। तो हमने निकाल लिया कि थाउजेंड ग्राम्स आते हैं सेवेंटी रुपीज़ के। अगर मैं वन ग्राम्स के लिए सॉल्व करूँ, वन ग्राम अगर मैं सॉल्व करती हूँ तो वन ग्राम के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, ये जो सेवेंटी यहाँ लिखा हुआ है इस थाउजेंड को इसके नीचे लेकर आना पड़ेगा। तो सेवेंटी डिवाइडेड बाय थाउजेंड, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ, कभी भी आपने वन ग्राम का या वन किलोग्राम का निकालना है, यूनिट के लिए निकालना है, एक के लिए, तो क्या करना होता है आपको, जो टोटल अमाउंट होता है आपका उसे आप डिवाइड कर दो जो टोटल हमने क्वांटिटी खरीदी है, ठीक है, उससे। यानी कि यहाँ पे हमने सेवेंटी को डिवाइड कर दिया थाउजेंड से, ओके। तो अब हमें निकालना था, ये तो आ गया वन ग्राम के लिए, ठीक है। अब हमें निकालना है सिक्स हंड्रेड ग्राम के लिए, तो मैं यहाँ पे सिक्स हंड्रेड ग्राम लिख देती हूँ। सिक्स हंड्रेड ग्राम्स के लिए निकालने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, उसी से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो ये ज़ीरोज़ ज़ीरोज़ जो हैं वो कैंसिल ही हो जाएंगे, क्योंकि नीचे थ्री ज़ीरोज़ हैं और ऊपर टू हैं। या आप मल्टीप्लिकेशन के बाद भी इसको कर सकते हो, ऐसे करने से ईजी कैलकुलेशन होती है। तो सेवन और सिक्स बचेगा, यानी कि forty two seven six forty two, तो यानी कि सिक्स हंड्रेड ग्राम्स लीची का जो रेट होगा वो कितना होगा, रुपीज़ फोर्टी टू। इसी तरीके से क्वेश्चन नंबर थर्ड भी करेंगे। Third question is by how much is the anar dear dearer to guava. तो how much is अनार, पोमेग्रेनेट को ही अनार बोला गया है ना, यहाँ पे पोमेग्रेनेट ही अनार होता है। और ये हमें इसमें बताना है कि पोमेग्रेनेट जो है वो गवावा से कितना महंगा है, ठीक है। यहाँ डियरर वर्ड यूज़ किया गया है, तो इसमें हमें बताना है ये किस, इससे कितना महंगा है। यानी कि अगर हमें महंगा या सस्ता निकालना है, किसका प्राइस कम है या ज़्यादा है, तो उसको हम कैसे फाइंड आउट करेंगे, दोनों का जो रेट्स है उनको डिफरेंस निकाल देंगे उनका, ठीक है। तो इसको करते हैं एक बार।
Cost of one kilogram अनार, तो कॉस्ट ऑफ वन किलोग्राम अनार is ninety rupees and cost of one kilogram guava is twenty five rupees. तो डिफरेंस क्या होगा इनका, नाइन्टी माइनस ट्वेंटी फाइव करेंगे that is sixty five rupees. So अनार is sixty five rupees dearer than guava, यानी कि वो गवावा से सिक्सटी फाइव रुपीज़ महंगा है, ठीक है। Coming to our last question, how much did five kilograms of pineapple cost. तो पाँच किलोग्राम पाइनएप्पल का कॉस्ट कितना होगा? तो हमें इसे रेट लिस्ट से चेक करना होगा कि एक किलोग्राम पाइनएप्पल का जो रेट है वो कितना है, एटी रुपीज़ पर के जी। और फाइव किलोग्राम्स का निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इसको फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे तो फाइव किलोग्राम्स का आ जाएगा, ठीक है। So we can write it as cost of one kilogram pineapple is eighty rupees and cost of five kilograms pineapples will be eighty multiply by five, that is four hundred rupees. तो पाँच किलोग्राम पाइनएप्पल जो है वो कितने के आएंगे, चार सौ रुपये के आएंगे। तो बच्चों ये थी आपकी WORKSHEET। इसके साथ ही आप जो है इस WORKSHEET को आप अपनी कॉपी में कर लीजिए अच्छे से और अपनी टीचर को सबमिट कर दीजिए। अब आपको मिलेंगे नेक्स्ट WORKSHEET की वीडियो में। Bye students.